हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज आप सभी के लिए Static gk का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक अंतर्राष्ट्रीय संस्था एवं संगठन से संबंधित इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं, जो अग्रगामी आने वाले Ntpc, group D, CHSL, UP Lekhpal, all India exam के लिए ये topic very very important topic है। दोस्तों, जो वर्तमान में Ntpc का एग्ज़ाम चल रहा है उसके प्रत्येक शिफ्ट में इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, ओपेक का जो मुख्यालय है वियना में है। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा जो वियना पड़ता है ऑस्ट्रिया देश में पड़ता है। और इसके साथ आप याद रखिएगा दोस्तों जो ओपेक है उसकी जो स्थापना हुई थी 1960 में हुई थी और ओपेक में टोटल 14 देश सम्मिलित है। इसके साथ आप याद रखिएगा दोस्तों ओपेक जो संस्था है उसमें से कतर एवं इक्वाडोर जो देश है बाहर हो चुके हैं। चलिए दोस्तों इससे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी देख लेते हैं। तो ओपेक की जो स्थापना हुई थी 1960 में हुई थी। ओपेक का जो मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रिया में है और इसके जो महासचिव है सानुसी बारकिंदो हैं और इसमें सदस्य देश जो हैं 14 हैं। इसमें कतर एवं इक्वाडोर बाहर हो चुके हैं। इसको दोस्तों आप याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनए का मुख्यालय कहाँ पर है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनए का जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। दोस्तों यूएनए से Ntpc के एग्जाम के प्रत्येक शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए दोस्तों इससे संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट को देख लेते हैं। जो यूएनए की जो स्थापना हुई थी 1945 में, इसका जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क अमेरिका में है। इसके जो अध्यक्ष हैं एंटोनियो गुटेरस हैं। और इसके साथ आप याद रखिएगा दोस्तों इसके जो सदस्य देश है उन्नीस सौ तिरानवे देश सम्मिलित हैं। और जो एक सौ लास्ट में जो इसमें देश जुड़ा है दक्षिणी सूडान जुड़ा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरपोल का जो मुख्यालय है कहाँ पर है? इंटरपोल का जो मुख्यालय है फ्रांस देश में है। इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों इससे संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी देखते हैं। इंटरपोल का जो स्थापना हुई थी 1923 में हुई थी और इंटरपोल का जो मुख्यालय है लियोन फ्रांस में है और इसके जो अध्यक्ष है किम जोंग यांग है।
और इसमें जो टोटल देश सम्मिलित है एक सौ बानवे दस देश सम्मिलित है। इसमें जो लास्ट में जुड़ा देश है फिलिस्तीन है, इसको आप याद रखिएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रमंडल जो खेल है उसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो जो राष्ट्रमंडल खेल है उसका मुख्यालय लंदन में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए इससे संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी देखते हैं। जो कॉमनवेल्थ है उसकी स्थापना 1926 में हुई थी और जो इसका मुख्यालय है लंदन यूके में है। और इसके जो महासचिव हैं पेट्रिसिया जो स्कॉटलैंड के हैं। और इससे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखते हैं कि इसकी जो सदस्य संख्या है तिरपन देश है। जो लास्ट में जुड़ा देश है मालदीव है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पे है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा। ये एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी वाशिंगटन डीसी। तो अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्रा कोष आईएमएफ का जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी है। चलिए इससे इम्पोर्टेंट फैक्ट को भी देख लेते हैं। तो जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ है उसकी जो स्थापना हुई थी 1945 में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में है। और इसके जो अध्यक्ष है क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा है। और इसके साथ आप याद रखिएगा कि इसके जो सदस्य देश है एक सौ नवासी हैं। इसमें जो लास्ट में जुड़ा देश है नौरू है। चलिए इम्पोर्टेंट फैक्ट को भी देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, ये भी एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि विश्व बैंक का जो मुख्यालय है कहाँ पर है। इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा वाशिंगटन डीसी। तो विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में है। चलिए इम्पोर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो इसकी स्थापना हुई थी 1945 में हुई थी और विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में है। इसके जो अध्यक्ष हैं डेविड मालपास हैं और इसमें जो सदस्य देश हैं एक सौ नवासी हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये भी एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि एशिया विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है। तो एशिया विकास बैंक का जो मुख्यालय है मनीला में है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। तो मनीला जो है फिलीपींस देश में पड़ता है, इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए इम्पोर्टेंट फैक्ट को देख लेते हैं। आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि एशिया विकास बैंक की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी और जो इसका मुख्यालय है मनीला फिलीपींस देश में है, इसको आप याद रखिएगा। और इसके जो अध्यक्ष हैं मत्सुगु अस्कावा हैं और इसमें जो सदस्य देश हैं अड़सठ देश हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो खाद्य एवं कृषि संगठन का जो मुख्यालय है रोम में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि स्थापना जो हुई थी इसके 1945 में हुई थी और खाद्य एवं कृषि संगठन जो है उसका मुख्यालय जो है रोम इटली में है। इसके जो अध्यक्ष हैं क्यू डोंगियो हैं और इसके जो सदस्य देश हैं दोस्तों, इसके जो सदस्य देश हैं चौरानवे देश हैं, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे का जो मुख्यालय है कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा द हेग. अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे का जो मुख्यालय है द हेग में है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो इसकी स्थापना हुई थी 1945 में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है द हेग नीदरलैंड में है और इसके जो अध्यक्ष हैं अब्दुल कावी अहमद यूसुफ हैं और इसके जो सदस्य देश हैं एक सौ चौरानवे देश हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। ये अभी तक Ntpc के एग्ज़ाम में कई शिफ्टों में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा और इससे संबंधित इंपॉर्टेंट जो पॉइंट आपको हम बताएंगे उसको भी आप याद रखिएगा कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा पेरिस। यूनेस्को का जो मुख्यालय है पेरिस में है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका है कि जो यूनेस्को है इसकी जो स्थापना हुई थी 1946 में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में है। इसके जो अध्यक्ष हैं आंद्रे अजोले हैं। इसकी जो सदस्य संख्या है एक सौ तिरानवे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों ये भी कि संयुक्त राष्ट्र बाल विकास का मुख्यालय कहाँ पर है? तो संयुक्त राष्ट्र बाल विकास का जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। तो न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है और जो इसकी स्थापना हुई थी 1946 में हुई थी।
और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का जो अध्यक्ष हैं हेनरीटा एच फार हैं। इसके जो सदस्य संख्या है एक सौ नब्बे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो मुख्यालय है जिनेवा में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा कि जिनेवा में विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो इसकी स्थापना हुई थी 1948 में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है जिनेवा जो स्विट्जरलैंड में है। इसके अध्यक्ष जो हैं टेड्रोस अदनोम हैं। इसकी सदस्य संख्या जो है एक सौ चौरानवे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का जो मुख्यालय है पेरिस में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का जो स्थापना हुई थी 1948 में हुई थी। इसके जो मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में है। इसके जो महासचिव हैं एंजेल गोरिया हैं और इसके सदस्य संख्या जो है छत्तीस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी अभी तक एग्जाम में रिपीटेड हो चुके हैं कि नाटो का मुख्यालय कहाँ पर है? इस प्रश्न का राइट आंसर तो जो नाटो का मुख्यालय है इसका जो नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा ब्रुसेल्स में नाटो का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि नाटो है इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इसका जो मुख्यालय है ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और इसके जो अध्यक्ष हैं जेंस स्टोल्टनबर्ग हैं और सदस्य जो संख्या है तीस है। जो लास्ट में जुड़ा देश है उत्तर मैसिडोनिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यूरोपीय संघ का जो मुख्यालय है इसका भी मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा ब्रुसेल्स में यूरोपीय संघ ई यू का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका है यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। इसके अध्यक्ष जो है उर्सुला वान डेर लेयन है और इसके सदस्य संख्या जो है सत्ताईस है। इस पॉइंट को दोस्तों आप याद रखिएगा कि ब्रिटेन और यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहा। तो ब्रिटेन और जो ब्रिटेन है अब यूरोपीय संघ का मुख्यालय सदस्य संख्या नहीं है। तो इस दो इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो गुट निरपेक्ष आंदोलन का मुख्यालय कहाँ पर है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, जकार्ता। तो जकार्ता में गुट निरपेक्ष आंदोलन का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन जो है इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है। जो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी और इसके जो अध्यक्ष हैं निकोलस मादुरो हैं। इसके सदस्य जो संख्या है 120 है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, न्यूयॉर्क। तो न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर इंपॉर्टेंट पॉइंट को पहले देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है। अध्यक्ष जो है अजीम स्टेनर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, जकार्ता। जकार्ता में दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का जो संघ है उसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है जकार्ता इंडोनेशिया में है। इसके जो महासचिव हैं ली लियुंग मिन्हा सिन्हा है। इसके जो सदस्य संख्या है टोटल दस हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, काठमांडू। काठमांडू में सार्क का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी देखते हैं। जो सार्क है इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है काठमांडू नेपाल में है। इसके जो अध्यक्ष हैं अमजद हुसैन बी सियाल हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट इसका है कि इसमें जो सदस्य देश हैं वो आठ हैं। वो आठ देशों के नाम देख लेते हैं: अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि जी फिफ्टीन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जी फिफ्टीन का जो मुख्यालय है जिनेवा में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका है कि जी फिफ्टीन जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है जिनेवा में है। सदस्य संख्या जो है सत्रह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो एपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। एपेक का मुख्यालय जो है सिंगापुर में है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका है कि एपेक जो है इसका मुख्यालय सिंगापुर में है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। इसके जो सदस्य संख्या है इक्कीस है और जो लास्ट में जुड़ा देश है वियतनाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए वी जिनेवा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद के जो मुख्यालय है जिनेवा में है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तेरह में हुई थी। इसके जो अध्यक्ष हैं मिशेल बैचलेट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो विश्व व्यापार संगठन का जो मुख्यालय है जिनेवा में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा, जिनेवा में विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है जिनेवा में है। इसके जो अध्यक्ष हैं रॉबर्टो अजिवेदो हैं। इसके जो सदस्य संख्या है उन्नीस सौ चौंसठ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा कि बिम्स्टेक में कुल कितने सदस्य हैं? तो बिम्स्टेक में कुल कितने सदस्य हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सात। इस प्रश्न का राइट आंसर सी हो जाएगा कि बिम्स्टेक में कुल टोटल सात देश हैं। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका है कि बिम्स्टेक की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी। इसके जो महासचिव हैं शाहिद उल इस्लाम हैं और इसकी जो सदस्य संख्या है टोटल सात हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ में कुल कितने सदस्य हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए आठ। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि शंघाई सहयोग संगठन की जो स्थापना हुई थी 2001 में हुई थी। इसके जो महासचिव हैं व्लादिमीर नोरो हैं। इसके जो सदस्य संख्या है आठ हैं। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट और देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है? यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा।
कि अंतर्राष्ट्रीय अपराधी न्यायालय का जो मुख्यालय है हेग में है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय अपराधी न्यायालय की जो स्थापना हुई थी 2001 में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है हेग नीदरलैंड में है। प्रमुख जी इसके हैं चिली ईबो ओसुजी हैं। इसके जो सदस्य संख्या है 124 है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रिक्स में कुल कितने देश हैं? Very very important point question है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा। ब्रिक्स में कुल कितने देश हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। ब्रिक्स में टोटल पाँच देश है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका है कि जो इसकी स्थापना हुई थी 2008 में हुई थी। इसकी जो सदस्य संख्या है टोटल पाँच है। इसमें जो टोटल पाँच है उसको देख लेते हैं दोस्तों। बी से जो होता है ब्राज़ील होता है, आर से जो होता है रूस होता है, आई से इंडिया, सी से चाइना है और यस जो बचता है उसका अर्थ होता है दक्षिण अफ्रीका। ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, इसके टोटल पाँच देश है, सदस्य हैं। दोस्तों यहाँ पे आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक कंप्लीट होते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.